राजस्थान में चक्रवाती तूफान बिपर्जोए कहर बर्पारा पाली, बार्मेर, जालोर, जोधपुर्ग और राजसमन्द समेत कई जिलों में बारिश का दोड़ जाले बर्सात की वज़े से जगा जगा नदी, नाले, उफान बरे कई बांधों में पानी की आवक अच्छी होने के कारण ओवर्फ्लो होने लगा है बारिश की वज़े से बार जैसे हालात बन गया है कई गाओं का मुख्यमारगों यानि नैशनल हाइवे से संपर्क भी तूड़िया है आवा गमन पूरी तरह से बाधित हो चुका है जगा जगा फसे लोगों को रेस्क्यू कर सुरक्षित स्थानों पर पहुँचाया जा रहा है बारिश को देखते हुए NDRF, SDRF और सेना भी मदद में जुटी हुई है अगर पिछले 24 घंटे में बारिश के आकड़ों पर ध्यान दें तो सबसे दादा बारिश सिरोही के शिवगंज में हुई है शिवगंज में 315 mm पानी बढ़सा है वहीं रेवदर में 243 mm, पिंडवाडा में 176 mm, मांट आबू में 203 mm, कुम्भ लगड जोकी रात समंध में आता है उसमें 120 mm, देवगड में 147 mm, ओमेट में 71 mm, जोदपुर में 44.5 mm, लूणी में 91 mm, शेरगड में 60 mm, और जहमर में 104 mm पारिश हुए आपको बता दें कि केंद्र और राजसर्कार सुरक्षा प्रबंद करने में एक महीने पहले से ही जुड़ गए थे, लेकिन फिर भी बिपर जोई का टांडव कुछ ऐसा रहा कि राजस्थान के कई इलाकों में काफी तबाही मची है और अब ये तवाही और भी बढ़ सकती है जैसे जैसे ये तुफान राजस्थान के बाकी जिलों में दस्तक देता है फिलाल अश्पोर्ट में इतना ही बिपर जोई से समबंदित और इंफोर्मेशन जानने के रिए आप देखते रहें एबीपी लाइब